तो लास्ट वीडियो में मैंने यहाँ पे इंसर्ट, कॉलिंग और डिलीट एपीआई की मदद से बनाया था, लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा इशू सामने आ गया। वो ये है कि जब हम डिलीट करते हैं सेवन को तो डिलीट होता है सिक्स, यानी हमेशा ऊपर वाला डिलीट होता है, फर्स्ट वाला। देखिए सिक्स डिलीट हो गया, सेवन डिलीट नहीं हुआ। इसका सॉल्व सोल्यूशन क्या है? एक्चुअल में मैंने काम ही गलत किया था वहाँ पे, उसको मैं सुधार देता हूँ कि कैसे वो गलती हुआ था और उसको कैसे सुधारना है। देखिए ये जो डिलीट का काम मैंने किया है ये अलग किया है, राइट। तो डिलीट का काम में क्या हुआ कि यहाँ पे हम लोग जिसको टारगेट किया वो B T N dash danger है, तो डेंजर जब लूप चलेगा तो ऐसा बटन तो बी टी एन डेंजर कई सारा बन जाएगा, तो पहला नंबर जो मिलेगा वही डिलीट होगा, तो इसलिए ये गलत है। तो इसके तरीके को आप सॉल्व कैसे करेंगे वो सुनिए। तो आपको सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, जो डिलीट का वर्क है वो आपको लूप के अंदर डालना पड़ेगा। कहाँ डालना होगा? लूप के अंदर डालना होगा। तो लूप आपका कहाँ चल रहा है? यहाँ तक, राइट। तो आप अपना रिटर्न के बाद यानी अपेंड के बाद यहाँ पे डिलीट का वर्क कर सकते हैं। तो डिलीट का वर्क कर लीजिए यहाँ पे फिलहाल। और इसका जो नाम है देखिए आईडी, एक मिनट, तो इस, इस, इस वाले पार्ट को क्या करना है, लूप के अंदर डाल देना है। लूप के अंदर डाल दिए तब हमको इसको टारगेट करने की ज़रूरत कैसे है? देखो इसका क्लास का नाम तो यूनिक नहीं है, लेकिन आईडी का नाम यूनिक बनाना होता है। तो बेसिकली क्या करेंगे, यहाँ पे है ना डॉलर कर ली, हटा दिए हम उसको, बनाए थे।
एक आईडी बनाए हैं। तो क्या?
देखो इसी को आईडी बना लो, ख़त्म करो बात। तो ये जो मेरा आईडी है ये, ये ओ अच्छा इधर इसको हटाओ, आपका ये आईडी है, ठीक है।
हाँ सर वही।
कुछ चाहो तो अलग सामने में जोड़ सकते हो, जैसे कि बी टी एन प्लस का साइन दे दो ताकि B T N plus I D आ जाए। तो जो भी बटन का नाम होगा उसके आगे आप हैश लगाओ और जब लिखो बी टी एन और इसमें प्लस का साइन दे सकते हो आप आराम से, कोई दिक्कत नहीं, कॉन्कैटिनेशन कर सकते हो। और लूप के अंदर हो तो आइटम डॉट आई डी लिख सकते हो। अब आपको इसकी ज़रूरत नहीं है, किसकी ज़रूरत नहीं है, आईडी की ज़रूरत नहीं है। ये आईडी डायरेक्ट आप आइटम डॉट आई डी से मेंशन कर सकते हो। हो गया आपका काम। तो देखिए हुआ कि नहीं। अब आपको कुछ डेटा इंसर्ट करके दिखा देते हैं। बुक्स, ठीक है, तो ये इंसर्ट होना चाहिए। पता नहीं सर्वर ऑफ है या ऑन है, ऑन ही है। देखो आ गया। इसके बाद हम लोग है ना एक मोबाइल करके ठीक है, अब हम बुक डिलीट मार रहे हैं जो बीच का है, देखो सिर्फ बुक डिलीट हुआ है, तो इसका मतलब है प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ठीक है, इसके बाद हम लोगों को प्रोडक्ट के ऊपर काम करना है, तो स्लैश प्रोडक्ट करके आपका एक कॉलिंग का पेज हम बना चुके थे, इंसर्ट इसमें नहीं बनाए थे, इंसर्ट इसमें बनाते हैं फटाफट। देखिए कैसे बनेगा। ये प्रोडक्ट है, इंसर्ट का फॉर्म यहाँ बनाना होगा, तो पहले एक्सटेंड कर लेते हैं बेस डॉट बेस सिर्फ, और उसका सेक्शन कंटेंट, ठीक है, और इसके बाद हम लोग फॉर्म तैयार कर लेते हैं। तो बेसिकली जैसे मैनेज के लिए यहाँ पे फॉर्म तैयार हुआ था, इस तरीके का फॉर्म हमको चाहिए। ठीक है, तो इसको यहाँ से कार्ड को कॉपी कर लेते हैं। ठीक है, थोड़ा टाइम बचाने की कोशिश जितना कर सके उतना करेंगे। इसमें container, container call dash six, ठीक है, बीच में लाने के लिए एम एक्स ऑटो और ये कार्ड। तो ये पेज का डिज़ाइन तो अभी तक किए नहीं है, इंसर्ट प्रोडक्ट, ठीक है, और ये वाला इंसर्ट प्रोडक्ट। अब ये टाइटल है तो इसकी जगह पे इसको नेम कर देते हैं, ठीक है, और ये यहाँ पे नेम। अब जो डेटाबेस का कॉलम अनुसार के, ओ सॉरी सिर्फ टाइटल, तो जो डेटाबेस कह रहा है ना उसी के अनुसार आप नाम रख लीजिए, काम हो जाएगा।
टाइटल
इंसर्ट कैटेगरी लिखा हुआ है यहाँ पे, इंसर्ट प्रोडक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा पेज तैयार हो गया, बट इसको web dot P H P में आपको इसका इंसर्ट का पेज बना हुआ है, देखो स्लैश इंसर्ट, तो आप इस पर क्लिक कीजिए और स्लैश इंसर्ट पे जाइए। इसके लिए आप लगाइए मैनेज कोर्स में जाइए और यहाँ पे एक राउट लगा दीजिए, राउट, इसका नाम क्या रखे थे, वेब, देख लेते हैं, कोई बात नहीं।
मैंने
ये देखो प्रोडक्ट डॉट इंसर्ट, ये राउट का नाम है, इसको यूज़ कर लेते हैं। कहाँ गए हम, मैनेज प्रोडक्ट में, यहाँ पे, ठीक है। और इसी तरीके का जो पेज कॉपी पेस्ट हो रहा है उस पेज में, तो गो बैक का एक बटन बनेगा, अभी फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है। तो हम यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम फॉर्म में आ गए। देखो ये फॉर्म है, बीच में आ रहा है। इसका जो जितना कॉलम है वो सब हम लोग उसी डेटाबेस के अनुसार डालेंगे जो पहले एग्जैक्टली डाला था। तो इंसर्ट का कॉलम में टाइटल पहला कॉलम है, उसी इसी हिसाब से दूसरा ब्रांड है, है कि नहीं, ब्रांड है, और इसी के हिसाब से स्लग बनाना नहीं है, यहाँ पे फॉर्म से जाएगा टाइटल, वही से स्लग कन्वर्ट हो जाएगा। और बोलो कैटेगरी, तो कैटेगरी का क्या है सीन कि कैटेगरी आईडी इंसर्ट होता है, तो नाम कैटेगरी आईडी कर दो, लेकिन कॉलिंग करना पड़ेगा।
ड्रॉप डाउन
तो सिलेक्ट और फॉर्म डैश सेलेक्ट नाम का क्लास होता है, और यहाँ पे लूप चलाना पड़ेगा। बेसिकली यहाँ पे आपको आ, वही AJAX से बुलाना होगा, ठीक है, AJAX से बुलेगा, यहाँ पे फॉर लूप से नहीं आएगा, ठीक है। तो AJAX से बुला के यहाँ डेटा डाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो मेरे पास एपीआई बना हुआ है, बस इसको यहाँ पे डालना है। तो बेसिकली हम इसका नाम आईडी में आईडी में रख लेंगे और उसके अंदर अपेंड करवा लेंगे। तो इसका नाम हो गया कॉलिंग कैट फॉर सेलेक्ट, ठीक है, ऐसा कुछ भी नाम रख सकते हैं और इस नाम के हिसाब से हम अपना जावा स्क्रिप्ट कर सकते हैं। देखो जावा स्क्रिप्ट करने के लिए स्क्रिप्ट टैग लगाना है। स्क्रिप्ट टैग लगाने के बाद आपको लिखना है डॉलर डॉक्यूमेंट डॉट रेडी, इतना तो आपको पता है। फंक्शन इतना शुरू करने के लिए, jQuery को शुरू करने के लिए लिखना है। उसके बाद डॉलर और उसके बाद आप लिख सकते हैं डॉट AJAX और उसके बाद एक कॉल बैक फंक्शन, और इस फंक्शन में आप नॉर्मली, सॉरी फंक्शन क्यों बना रहे हैं आप, कर्ली ब्रैकेट बस शुरू हो जाएंगे, सॉरी कर्ली ब्रैकेट, और ये टाइप, टाइप में आपको लिखना है गेट। हालांकि आप गेट नहीं भी लिखोगे तो भी गेट ही होता है। यूआरएल तो जो आपका एपीआई है स्लैश कैटेगरी, तो आपका ये कॉल हो जाएगा। यहाँ पे भी स्लैश लगाओ शुरू में भी। उसके बाद आपका सक्सेस, सक्सेस होने पर क्या करना है, तो एक फंक्शन बनाना है, कॉल बैक फंक्शन। हालांकि आप इसमें जावास्क्रिप्ट का एरो फंक्शन भी बना सकते हो, दोनों चीज़ ऑप्शनल है। अ, यहाँ पे रिस्पॉन्स और ये रहा अंदर में फंक्शन। तो इसमें कुछ करना नहीं है, एक वेरिएबल बना लेना है, सिलेक्ट नाम से बना लेते हैं, ठीक है, और उसको टारगेट कर लेते हैं डॉलर हैश, ये आईडी था। उसके बाद आप उसको सिलेक्ट डॉट एम्प्टी लिख देंगे ताकि ये खाली हो जाए। और उसके बाद आप इसमें बेसिकली आप क्या करेंगे, सिलेक्ट लूप चलाएंगे। तो आप लूप चलाने के लिए लिखेंगे response dot data dot for each each each, और उसके अंदर में आप आइटम पास कर लीजिए या कैट, कोई भी नाम रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कर्ली ब्रैकेट, और यहाँ लिखिए सिलेक्ट डॉट अपेंड। और अपेंड आपको कौन सा टैग करना है, तो ऑप्शन टैग करना है, है ना। इसमें आपका वैल्यू होता है जो डेटाबेस में जाएगा, और इसके बाद ये बंद हो जाएगा, और इसके बीच में आपको यहाँ पे वेरिएबल डालना है। तो इसको बैकटिक में कन्वर्ट कर दो, नहीं तो वेरिएबल में नहीं डाल पाओगे। यहाँ पे आपको क्या दिखाना है, तो यहाँ पे dollar cat dot I D चाहिए जो डेटाबेस में जाएगा। और यहाँ पे क्या चाहिए,
Cat dot
यहाँ पे चाहिए cat dot cat name, cat dot cat name, है ना। कैट वेरिएबल का नाम है, ये कैट नेम एट्रीब्यूट का नाम है, यानी कॉलम, डेटाबेस के कॉलम का नाम है। और ये आपका ऑप्शन टैग क्लोज। तो ये इतना करना मज़ेदार होगा, ठीक है। अब आप देखिए कि यहाँ पे आपका लूप आ रहा है और लूप में डेटा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्या बात है, एक ही बार में सब कुछ हो गया।
yes sir.
अब आगे हम लोग इस सिलेक्ट टैग को खाली छोड़ देंगे क्योंकि इसमें सारा काम तो जावास्क्रिप्ट कर रहा है, ठीक है। इसी तरीके से और भी कॉलम्स के नाम बताओ, जैसे ब्रांड है शायद, है ना, तो ब्रांड, ब्रांड दे चुके हैं, प्राइस, एमआरपी, इसके अलावा discount price, discount price,
Discount Description
डिस्क्रिप्शन जो कि हम लोग टेक्स्ट एरिया में करेंगे, टेक्स्ट एरिया, और इसमें रो इंपॉर्टेंट होता है, कितना लाइन ऑफ टाइप हटा देना है, ठीक है।
text area
और जो नाम है वो डिस्क्रिप्शन कर देते हैं,
closing tag
और टेक्स्ट एरिया का क्लोजिंग टैग, और एनीथिंग एल्स नहीं।
नहीं
तो ये है मेरा फॉर्म तैयार, जिसमें ये भी AJAX से आ रहा है, ठीक है। अभी इसका डेटा पूरा पूरा सबमिट करने के बाद फॉर्म काम करे, इसके लिए आपको यहाँ पे AJAX करना होगा। नॉर्मली ये जो AJAX हुआ है ये अभी आपका फॉर कॉलिंग कैटेगरी है, है ना, फॉर कॉलिंग कैटेगरीज, ठीक है।
yes
तो ये आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं कमेंट। और अपना इंसर्ट का काम शुरू करने के लिए आपको फॉर्म का टैग के ऊपर एक आईडी रखा था मैंने, इंसर्ट, याद रखेंगे आप इसको। तो आपका इंसर्ट प्रोडक्ट इस पर काम करें तो AJAX में आपको इसमें डॉलर डॉट AJAX लिख सकते हैं, या कि आप पहले टारगेट कीजिए क्लिक होने पर काम करेगा, तो आप यहाँ पे पहले हैश लगाइए
dot submit
डॉट सबमिट। जब सबमिट होगा तो ये कॉल बैक फंक्शन चलेगा, और कॉल बैक फंक्शन क्या करेगा,
event
इवेंट भी पास कर देगा ई, ठीक है। अब अब इसको रोकेंगे ई डॉट प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट, इस तरह से रोक सकते हैं इसको।
dot
और इसके बाद आप अपना AJAX शुरू कीजिए, डॉलर डॉट AJAX, और आपको यहाँ पे टाइप बताना है पोस्ट मेथड है कि नहीं, कैपिटल में पोस्ट लिखना है आपको, ध्यान रखना है। उसके बाद आपका यूआरएल, आप सबको पता है, स्लैश डबल कोट्स में लिखिए slash A P I slash product,
slash product slash insert
नहीं बस हो गया, स्लैश वो एपीआई में ऐसे ही होता है। उसके बाद डाटा आपको क्या पास करना है, तो ऑफकोर्स आप फिर से डॉलर लगाएंगे यहाँ पे, और ये हैश लगाकर insert data dot serialize,
insert dot serialize
serialize, ठीक है। आपने सीरियलाइज कर लेने के बाद क्या करना है, सक्सेस होने पे क्या होगा, कॉल बैक फंक्शन चलेगा और रिस्पॉन्स आएगा। रिस्पॉन्स जो आएगा उसके अनुसार आपको अलर्ट कर देना है कि रिस्पॉन्स डॉट एम एस जी। और क्या करना है, कुछ नहीं, क्या इंसर्ट हुआ उसकी ज़रूरत नहीं है। फेल, और उसके बाद आपको पेज को रीसेट करना है।
sir reset करना पेज
तो रीसेट करने के लिए आपको लिखना होगा यहाँ पे, हाँ, E dot
डॉलर डॉट target dollar dot
dollar
dollar hash insert product dot trigger under reset
hash dot trigger और उसके बाद रीसेट, ऐसे।
yes
तो ये है मेरा फॉर्म का कोड जिसमें हम लोग को पोस्ट करना है, और इसके बाद फिर कॉलिंग का पेज में जाना है। तो आपको यहाँ पे लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं विंडो डॉट ओपन, आपको पता ही है विंडो डॉट ओपन जावास्क्रिप्ट का कोड है, और इसमें आप बता दीजिए कहाँ जाना है, तो स्लैश प्रोडक्ट में जाना है, और हाँ अंडरस्कोर सेल्फ, बहुत बार लिख चुके हैं आप, ठीक है, वही है।
redirect कर देगा। Yes sir.
तो बेसिकली हम यहाँ पर, अ, डेटा इंसर्ट करके ट्राई करते हैं, ठीक है।
मान लो लावा के के टी पचास, ये ब्रांड का नाम Lava, mobile phone, M R P पाँच हज़ार रुपया, डिस्काउंट अमाउंट दो सौ रुपया, डिस्क्रिप्शन और सबमिट। पता नहीं क्या एरर है, इंस्पेक्ट में देखते हैं, कुछ एरर तो है। देखिए कह रहा है कि आपका A P I slash product पाँच सौ का एरर दे दिया। हाँ, मैंने यहाँ पे कोई कंडीशन बनाया है कि नहीं बनाया सब? रिक्वेस्ट ऑल, जो भी रिक्वेस्ट आ रहा है सक्सेस होने पर, हाँ बोलिए, प्रोडक्ट क्रिएट,
सर डाटा सब नहीं दिए
राउटिंग में कुछ इशू है।
सब डाटा सब टाइटल ब्रांड वो सब क्यों लिखे रिक्वेस्ट
सब डाटा,
ऑल लिख दिए ना?
हाँ।
वही बात और लिख दिए,
ऑल लिख दिए सब।
और
हाँ और लिख दिए तो सब हो गया। एक काम करते हैं, मैनेज, मैनेज सॉरी नहीं, इंसर्ट में एक बार एक बार एक बार एक बार ये सीरियलाइज वाला डेटा को एक बार कॉल करके देख लेते हैं।
वेब डॉट पी लिखे नहीं?
एक बार एपीआई लगाते हैं और लिखते हैं, कंसोल, कंसोल डॉट लॉग और इसको डाल देते हैं, ठीक है। देखते हैं क्या होता है। 500 का एरर आ रहा है, इसका मतलब ये एपीआई में कुछ गलती कर दी है। एपीआई का नाम में क्या लिखा था, product, API slash product method post. 500 error क्यों आएगा?
स्लग सर यूनिक था।
स्लग यूनिक था, स्लग नहीं पास किए। एक्चुअल में देखो स्लग को ऐड करने का तरीका क्या होगा, देखो गूगल करके दिखा देते हैं आपको, how to add slug in Laravel
eleven.
using title mutator. Mutator क्या होता है, कैसे बनता है, सब दिखाते हैं। देखो Laravel में अगर स्लग जनरेट करना चाहते हैं टाइटल की मदद से, मतलब हमको बनाना नहीं है बेसिकली, हम जनरेट करना चाहते हैं तो उसको टेस्ट कर लेते हैं। लेकिन हम लोग इंसर्ट का एपीआई टेस्ट, टेस्ट किया था तो उसमें स्लग डाला था,
यस काम हाँ सर।
हाँ।
हाँ हाँ डाला था सर।
हाँ अच्छा,
प्लस माइनस किए थे।
हाँ कुछ से कुछ डाले थे काम कर रहा था।
हाँ ये स्लग डाला था ना, और यहाँ स्लग नहीं डाले, कोई बात नहीं है, हम आपको दिखाते हैं कि कैसे स्लग को बनाना है।
यस।
तो नॉर्मली हम है ना मॉडल के म्यूटेटर से बना सकते थे, लेकिन हमको क्या करना चाहिए यहाँ पे, हम्म, एक minute, set attribute slug in Laravel model, ये बताते हैं आपको क्या कैसे करना है। अ, ये कौन सा तरीका हम यूज़ कर रहे हैं, अ, जिससे बाय डिफ़ॉल्ट स्लग बन जाएगा। हम्म, इसके बारे में थोड़ा बात करना पड़ेगा हमको। एट्रीब्यूट्स, एक minute, set slug attributes in model. देखिए कैसे करना है आपको, स्लग डिज़ाइन करना है यहाँ पे कैसे है। हम्म,
लिमिटर
देखिए हमको आना है यहाँ पे, एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं हम, ठीक है, आपको दिखा रहे हैं कि कैसे कर रहे हैं। सबसे पहले हम मॉडल में जा रहे हैं, मॉडल में प्रोडक्ट में जा रहे हैं और यहाँ पर हम एक और फंक्शन बना रहे हैं रिलेशन के अलावा। इसको हम लोग म्यूटेटर कहते हैं, जो कि बेसिकली किसी कॉलम को चेंज कर सकता है। तो हम उसका नाम रखेंगे, पहले लिखेंगे सेट और उसका लिखेंगे स्लग एट्रीब्यूट, ठीक है, सेट स्लग एट्रीब्यूट। इसको Laravel की ऑफिशियल वेबसाइट से दिखाते हैं हम आपको, कहाँ पे कहाँ से ये उठा के हम बता रहे हैं आपको। देखिए ये जो Laravel का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, इसमें हम यहाँ पे म्यूटेटर सर्च करते हैं, म्यूटेटर
And casting.
एंड कास्टिंग, ये वाला। तो इस टॉपिक में ना हम आपको दिखाते हैं कि कैसे हम म्यूटेटर को डाल सकते हैं। जैसे ये कॉलम का नाम है फर्स्ट नेम, इसको हम लोग चेंज कर सकते हैं अपने अनुसार। इसी तरह से हम लोग के पास एक फंक्शन मिलेगा सेट करने वाला, वो भी हम दिखाते हैं। सेट, पता नहीं, एक्सेसर तो समझ में आ रहा है कि एक्सेसर ही है। फर्स्ट नेम ठीक है, एक्सेसर नहीं सेटर। एक मिनट मैं सर्च करता हूँ सेटर एंड गेटर, रुको, setter S E double T O R नहीं, सेटर मॉडल एंड कलेक्शन। हम थोड़ा सा टाइम दो, इसमें हम बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता देंगे। एक मिनट रुको, सेट एट पासवर्ड एट्रीब्यूट, मुझे लगता है कि गूगल सर्च करना चाहिए मुझे, A double T R I I B U T, हाँ सेट यूज़र नेम, हाँ ऐसे ही पास करना है, ठीक है। देख लो, हम, हमको थोड़ा सिंटेक्स याद नहीं आ रहा था इसलिए मैंने यूज़ किया। देखो अब जो तुम्हारा जो कॉलम का नाम है, देखो इस तरह से नाम रखना है तुमको, सेट लगाना है, फिर तुमको लिखना है यहाँ पे वो कॉलम का नाम जो डेटाबेस में है, क्या नाम है, स्लग है, एस,
L
L U G
देखो S L U G slug, और इसमें आपको पैरामीटर के तौर पे क्या पास करना है, वैल्यू नाम का वेरिएबल पास कर लीजिए आप, ईजी होगा। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको लिखना है डॉलर दिस, उसके बाद आप एट्रीब्यूट लिखेंगे, एट्रीब्यूट्स, और एट्रीब्यूट्स में से आपको क्या, कौन सा कॉलम निकालना है, स्लग निकालना है। अब आपको क्या मॉडिफाई करना है वो बताइए। तो आप यहाँ पे बेसिकली स्लग नाम का फंक्शन एस स्टैंडर्ड ये वाला में मिल जाएगा आपको, एस टी आर नाम के फैसेट में मिल जाएगा। तो आपको ये एस टी आर को इंपोर्ट करना पड़ सकता है, नहीं तो आपको एरर देगा, ठीक है। तो आपको एस टी आर को इंपोर्ट करना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा।
वैल्यू होगा क्या उसमें?
हाँ
टाइटल की जगह वैल्यू होगा क्या?
नहीं नहीं वैल्यू होगा, हाँ वैल्यू होगा, लेकिन बात है एस टी आर भी यूज़ एस टी आर लिखना होगा, यूज़ एस टी आर, ठीक है, या आप पूरा फैसेट लगा के इंपोर्ट कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि आपका जो स्लग एट्रीब्यूट है वो सेव होने के से पहले, मतलब जब आप सेव कर रहे होंगे डॉट सेव जैसे लगाते हैं, तो उससे होने से पहले ये वाला डेटाबेस में आपका वैल्यू उठाएगा, नहीं वैल्यू नहीं, एक मिनट रुको, यहाँ पे आपको dollar this arrow attributes attributes और उसमें से टाइटल निकाल लो। तो टाइटल निकालना है और वो जो वैल्यू आ रहा है वो वैल्यू
उसमें
नहीं, ये तो ये करेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, रुको एक मिनट, ये वैल्यू पास कर दिया तो गड़बड़ हो जाएगा। हम्म, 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 हम्म। एक मिनट रुको, अगर हम यहाँ वैल्यू पास करते हैं तो हमको टाइटल पास करना पड़ेगा। चलो ठीक है, ये भी कर लेंगे, चलेगा। तो हम लोग ना बेसिकली क्या करेंगे, यहाँ पे प्रोडक्ट के पास जहाँ इंसर्ट कर रहे हैं इसमें थोड़ा चेंजेस करेंगे, रिक्वेस्ट ऑल पे काम नहीं करेंगे, ठीक है। तो नॉर्मली हम क्या करेंगे, मॉडल को बुला लेंगे न्यू लगाकर, जैसे लगाते हैं नॉर्मली आपको पता है। अब हम एक एक करके सेपरेटली प्रो प्रोडक्ट एरो
Title
पहले टाइटल, ठीक है, और रिक्वेस्ट से आ रहा होगा टाइटल, टाइटल डाल देंगे। तो अब जितना कॉलम है वो सब बताइए। और इसमें ध्यान रखने वाली बात है जो स्लग है आपका, तो स्लग डेटाबेस में टाइटल ही को कहेंगे और कुछ को नहीं। तो जो स्लग में जाएगा तो वो उसको स्लगीफाई कर देगा, यानी चेंज कर देगा। इसके अलावा आपको नेक्स्ट क्या करना है,
price discount price VAT
एक मिनट, कैटेगरी आईडी, अब जो जो आप इंसर्ट कर रहे हो वो डालिए, जैसे कैटेगरी आईडी, उसके बाद brand, price,
Yes. MRP.
M R P
MRP, discount price
Discount price.
description
और डिस्क्रिप्शन।
और कुछ? अब आपका सेव, ध्यान रखने वाली बात, दो जगह नहीं करना है, अरे वो कर्सर की वजह से हो गया। तो सेव होने के बाद जो आपका प्रोडक्ट होगा वो दिखेगा। तो अब इसको अटेम्प्ट करके देखोगे यहाँ से, पहले आप एपीआई टेस्ट कर लो कि आपने स्लग पास नहीं किया। एपीआई टेस्ट कैसे करेंगे कि आपने स्लग पास नहीं किया है, आपने यहाँ लिखा है माई प्रोडक्ट टेस्टिंग डाटा, ठीक है, ऐसे लिखा आपने, ऐसे सेंड करो, देखो ये इंसर्ट होता है कि नहीं होता है। अगर ये इंसर्ट हो जाएगा तो सब काम हो जाएगा। नहीं, ये कह रहा है कि आपका हैज़ एट्रीब्यूट में सेट में क्या आप मिला नहीं मिला, model product S T R is not found, S T R class is not found, वो यूज़ मॉडल किए तब भी नहीं, यूज़ एस टी आर, कोई बात नहीं है, हम इसमें से देख लेते हैं कि हमको एस टी आर कैसे बुलाना है।
सर रिसोर्स में कहीं नहीं लिखना होगा।
एस टी आर दो बार कॉलन स्लग, ऐसे गूगल कर लेते हैं, जल्दी मिल जाएगा, ठीक है। तो कैसे बुलाना है, इंपोर्ट कैसे करना है वो देख लेते हैं। स्लगेबल पैकेज ये रहा, अच्छा एस कैपिटल, तो आपको यहाँ पे एस कैपिटल वाला इंपोर्ट करना है, यहाँ पे भी आपको एस कैपिटल कर देना है। अब आप चेक कीजिए तो ये सही से काम कर रहा है कि नहीं करता। देखिए इसमें स्लग अपने आप बन गया, देखिए हमने तो नहीं बनाया, ये स्लगिफाई हो गया। इसी तरीके से जब यहाँ टेस्ट हो जाए तो फिर आप अपने इंसर्ट में ट्राई कर सकते हैं। इंसर्टेड सक्सेसफुली हो गया। डेटा देखिए इंसर्ट हो चुका है, और इसमें देखना ये है कि आपका डेटाबेस में वो स्लगिफाई हो गया कि नहीं हो गया। तो चलिए ये सब, ये सब सक्सेस रहा, थोड़ा टाइम लगा लेकिन काम हो गया। क्या काम किया हम लोगों ने फाइनल बता देते हैं, सुनिए रिकैप सुन लीजिए। प्रोडक्ट वाले मॉडल में एक अलग से फंक्शन बनाया जो कि उस एट्रीब्यूट को चेंज करेगा। किसको? सेट स्लग एट्रीब्यूट, यानी स्लग के एट्रीब्यूट को चेंज सेट करेगा। किससे चेंज सेट करेगा? जो वैल्यू आ रहा है वो टाइटल आ रहा है, वो टाइटल को लेगा, उसको स्लग में कन्वर्ट करके उसमें स्टोर कर देगा। ये काम आपको करने की ज़रूरत ही नहीं है, ये काम अपने आप होगा। ये मॉडल में आपने फंक्शन बना दिया, तो जब भी आप इंसर्ट करेंगे प्रोडक्ट को, प्रोडक्ट कंट्रोलर में दिखाते हैं, तो आप वहाँ पे स्लग में क्या पास करेंगे? टाइटल को पास कर देंगे। तो टाइटल क्या होगा? स्लगिफाई होकर स्लग में स्टोर हो जाएगा, आपका काम हो जाएगा। तो आपने इंसर्ट का काम सक्सेसफुली कंप्लीट किया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय।